हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेकर के class 12 तक के सारे books and e books available हैं, ठीक है। तो उसको लेने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक लिंक मिलेगा, ठीक है। उस लिंक को क्लिक करें, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उसको फिलअप करें, फिर जो हमारी टीम है वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी, ठीक है। तो ये जो बुक्स अवेलेबल हैं ये डिफरेंट सेगमेंट्स में कैटेगराइज्ड है, ठीक है। लाइक आपका सैम्पल पेपर बुक्स हो गए, आपके एमसीक्यू बुक्स हो गए, ऐसे डिफरेंट सेगमेंट्स में आपको ये बुक मिलेंगे, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा ये, ठीक है। तो आप सिंपल फॉर्म फिलअप करें, बाकी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। चलें, तो आज की वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं? आज की वीडियो में हम आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 9, that is ray optics and optical instrument का एक बहुत ही ज्यादा important topic, that is compound microscope, ठीक है। मतलब 99% आपका चांस है कि ये compound microscope आपके बोर्ड एग्जाम में आए, ठीक है। तो 99% बोल रहा हूं, मतलब ऑलमोस्ट एक तरीके से कंफर्म ही बोल रहा हूं कि हाँ आते हैं, ठीक है। 1% चांस है कि भैया नहीं आए, ठीक है। चलो, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से देखना आप लोग, ठीक है। तो compound microscope, compound microscope क्या होता है आपको मालूम होगा कि बहुत ही छोटे ऑब्जेक्ट्स को अगर हमें मैग्नीफाइड देखना है, है ना, मतलब बहुत छोटे ऑब्जेक्ट्स को अगर मैग्नीफाई करके हमें देखना है तो हम यूज करते हैं compound microscope का, ठीक है। तो compound microscope में बेसिकली दो लेंस होते हैं, दोनों कॉन्वेक्स होते हैं, ठीक है। बस उसमें होता क्या है कि जो एक कॉन्वेक्स लेंस होता है जो ऑब्जेक्ट के पास होता है, जिसे हम ऑब्जेक्टिव कहते हैं, वो स्मॉलर फोकल लेंथ का होता है, ठीक है। और एक और जो कॉन्वेक्स होता है उसका फोकल लेंथ थोड़ा ज्यादा होता है, है ना, जो आई अपने आंखों की तरफ होता है उसे कहते हैं आई पीस, है ना। तो यहां देखो क्या लिखा है मैंने, A compound microscope is an optical instrument used for observing highly magnified images of tiny objects, ठीक है। नाउ कंस्ट्रक्शन की बात करें तो a compound microscope consist of two converging lens, मतलब दो कॉन्वेक्स लेंस होते हैं, an objective lens O of very small focal length and short aperture, and an eyepiece E of moderate focal length and large aperture, ठीक है। मतलब मैंने बोला यहां पर दो कॉन्वेक्स लेंस, एक को बोलेंगे ऑब्जेक्टिव जो ऑब्जेक्ट की तरफ होता है, और एक आईपीस जो आई की तरफ होता है, जहां से हम देखते हैं, है कि नहीं, ठीक है। जो ऑब्जेक्टिव होगा उसका फोकल लेंथ कम रहेगा और जो आपका आईपीस है उसका फोकल लेंथ मॉडरेट रहेगा। लेकिन ओवरऑल देखा जाए ना तो दोनों लेंस का फोकल लेंथ की वैल्यू स्मॉल रहती है, लेकिन हां जो आपका ऑब्जेक्टिव है उसका फोकल लेंथ कंपैरेटिवली आईपीस के स्मॉल होती है, है कि नहीं? ठीक है, चलो ये जो दोनों लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस, आईपीस और आपका ऑब्जेक्टिव, इनको हम लोग कोएक्सियली प्लेस करते हैं। कोएक्सियली का मतलब क्या होता है? दोनों लेंस का एक्सिस एक ही होना चाहिए, कोएक्सियली। ठीक है, चलो तो अब मैं यहां पर आपको रे डायग्राम बना के दिखाता हूं कि कैसे ये आपका compound microscope किसी छोटे ऑब्जेक्ट का मैग्नीफाइड इमेज बना के दिखाता है, है कि नहीं? ठीक है, तो पहले एक काम कर लें आप लोग, ये कंस्ट्रक्शन का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, फिर बात करते हैं अपन इसका रे डायग्राम को लेके। ठीक है, चलें अब देखें यहां पर ध्यान से, इधर देखना। रे डायग्राम शुरू करने से पहले यहां पर हम बात करें कि दो केसेस में अपन को compound microscope देखना है। पहला केस यह है कि जब इमेज बनेगा आपके least distance of distinct vision पे, ठीक है कि नहीं है? तो पहला केस क्या है? When image formed at least distance of distinct vision. ठीक है, तो लीस्ट डिस्टेंस कितना होता है अपना? 25 सेंटीमीटर होता है, है कि नहीं? Least distance of distinct vision मतलब वो स्मॉलेस्ट डिस्टेंस जहां तक हम क्लियरली देख सकते हैं, है कि नहीं? तो पहला केस तो ये होगा। और दूसरा केस कौन सा करेंगे हम लोग? जब इमेज बनेगी इंफिनिटी पर, ठीक है, जिसे हम कहते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट, है ना। तो पहले अपन ये वाला केस देखते हैं। तो हर एक केसेस में अपन को मैग्निफिकेशन को लेकर डिस्कशन करना है, ठीक है। तो यहां पर मैग्निफिकेशन का डेफिनेशन लिखा हुआ है, लेकिन हम इस पे बाद में आते हैं। पहले रे डायग्राम देखते हैं कि कैसे आपका इमेज बनेगा least distance of distinct vision पे। शुरू करें, चलो ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखें। तो मैं यहां पर ले रहा हूं दो लेंस, दोनों कॉन्वेक्स, लेकिन एक स्मॉलर फोकल लेंथ का। देखें, ये लिया मैंने एक लेंस, ये लिया मैंने एक और लेंस, ठीक है। ये आपका देखो प्रिंसिपल एक्सिस दोनों के लिए कॉमन है, है ना, ठीक है। ये हमारा ऑब्जेक्टिव होगा, दिस इज ऑब्जेक्टिव, और ये हमारा आईपीस है, आईपीस, ठीक है। चलो अब देखो इसका फोकस एफ नॉट, यहां पर एफ नॉट, यहां पर भी ये एफ नॉट, और इसका जो फोकस है एफ ई, ठीक है, और इसका भी एफ ई है कि नहीं, ठीक है। चलो अब देखो इसका ऑप्टिकल सेंटर मैंने सी वन मान लिया और इसका ऑप्टिकल सेंटर मैंने सी टू मान लिया, क्लियर है, ठीक है। चलो अब देखो मैं यहां पर ऑब्जेक्ट को रखता हूं, ठीक है, ध्यान देना, ऑब्जेक्ट को रखा मैंने यहां पर बियॉन्ड एफ नॉट, ये देखो Yes, this is object A B. अब मैं यहां पर मैं इस तरीके से एडजस्टमेंट करूंगा मैं, ठीक है, कि इसकी जो इमेज बने वो इसके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में बने, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये जो आईपीस है वो वर्चुअल इमेज बनाए। और कॉन्वेक्स लेंस वर्चुअल इमेज कब बनाता है? जब ऑब्जेक्ट होता है फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में। तो मैं इस तरीके से यहां पर ऑब्जेक्ट को एडजस्ट करूंगा ऑब्जेक्टिव से, ताकि जो इमेज बने वो कहां बने, आपके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में बने। Is it clear? ठीक है, अब देखो ध्यान से, ये जो आपका ऑब्जेक्ट है ये देखो ध्यान से, मैंने पहला रे इस्तेमाल किया पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, है ना, तो ये अपने फोकस से पास करेगा, ठीक, ये फोकस से पास हुआ आपका, क्लियर। नाउ अब देखिए ध्यान से यहां पर, फिर मैं ऑप्टिकल सेंटर से पास कराऊंगा, ठीक है, दिस क्लियर। नाउ अब देखो ये जो दोनों रे हैं इनका इंटरसेक्शन यहां पर हुआ है, है ना, तो इमेज कहां बनेगी, यहां पर बनेगी, ठीक है, this is A dash B dash, ठीक है। ये जो आपका इमेज है वो इसकी इमेज है ना, ठीक है, और आपको ये मालूम होगा कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस में कि पहले लेंस की जो इमेज होती है वो दूसरे के लिए क्या होती है, ऑब्जेक्ट होती है, ठीक है। तो ये इमेज इसके लिए क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा, है ना। अब देखो यहां पर रे ये ऐसे आई, अब देखना ध्यान से, this behave as object for this lens, ठीक। नाउ अब देखो ध्यान से, ये ऐसे कन्वर्ज होंगी, ये ऐसे कन्वर्ज होंगी, ठीक है। तो यहां पर ये दोनों एक्चुअल में नहीं मिल पाएंगे, इनको प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इनको प्रोड्यूस करेंगे, हम इनको प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, हमने इसको प्रोड्यूस कर लिया, ओके। नाउ अब देखो ये जो आपका इमेज है इसके लिए, वो इसके लिए ऑब्जेक्ट है, मतलब यहां से जो भी रेज निकलेंगी वो सब के सब इसी पॉइंट पे आके मीट करेंगी। तो मैं एक रे और एज्यूम कर लेता हूं यहां से कि मान लो यहां से ऑप्टिकल सेंटर से रे पास हो रही है, तो ये भी प्रोड्यूस होने पर यहीं पर मीटिंग होगी ना, ठीक। तो आप देखें इसके द्वारा जो इमेज बन रही है वो यहां पर बन रही है। Is it clear? This is what A double dash B double dash है कि नहीं? ठीक है, यहां पर मैंने ये वाला एक और रे ले लिया, मैंने एज्यूम कर लिया है। आप ये बताओ, अगर ये ऑब्जेक्ट है इसके लिए, तो यहां से रे अगर ऑप्टिकल सेंटर से पास होगी तो बिना किसी डेविएशन के सीधे निकलेगी, है कि नहीं? ठीक है, लेकिन यहां पर एक्चुअली में कोई रेज नहीं होंगी, वो मैंने यहां पर एज्यूम किया। क्लियर है? बाकी रेज जो है ये एक्चुअली में रेज ऐसी है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों डाइवर्ज हो रही हैं आपस में देखा जाए तो, तो इसको हम पीछे की तरफ क्या करेंगे, प्रोड्यूस करेंगे, तो यहां पर मीटिंग हो जाएगी, हाँ है ना। यहां पर ये दोनों रेज कन्वर्ज हुई हैं, इस तरफ गई हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे से दूर हैं, तो प्रोड्यूस करने पे मीटिंग हुई है, तभी तो बनेगी वर्चुअल इमेज, ठीक। चलो, तो ये आपका रे डायग्राम है जब इमेज बनेगी least distance of distinct vision पर। मतलब ये जो आपका फाइनल इमेज बना है वो आपका least distance of distinct vision पे बना है। मतलब ये जो A double dash B double dash है ये least distance of distinct vision पे है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं small D. Is it clear? ठीक है, तो ये आपका रे डायग्राम है जिसमें वर्चुअल इमेज बन रही है by this eyepiece. Is it clear? लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो आपका ऑब्जेक्ट ये है इनिशियल ऑब्जेक्ट, मतलब एक्चुअल ऑब्जेक्ट, और ये है आपका फाइनल इमेज। मतलब ओवरऑल देखा जाए इन दोनों लेंस की अगर बात की जाए तो आपका जो नेट इमेज है वो इन्वर्टेड है। आप बताओ, ये एक्चुअल ऑब्जेक्ट, ये आपका फाइनल इमेज, तो आपका जो फाइनल इमेज है वो इसके मुकाबले क्या है, इन्वर्टेड है, है कि नहीं? तो ओवरऑल मैग्निफिकेशन क्या होगा, नेगेटिव होगा, क्योंकि इन्वर्टेड इमेज है। लेकिन इसके लिए देखा जाए तो इमेज क्या है, ये वर्चुअल है, इरेक्ट है, क्योंकि इसके लिए ऑब्जेक्ट तो ये होगा ना और इमेज ये होगा। Is it clear? ठीक है, चलो, तो ये तो हो गया आपका रे डायग्राम। अब अपन यहां पर मैग्निफिकेशन को लेकर डिस्कशन करेंगे, ठीक है, कि इस केस में मैग्निफिकेशन कैसे निकलेगा, है ना। तो आओ इसके लिए एक बार डेफिनेशन पढ़ते हैं अपन, ठीक है, ध्यान देना। इधर देखो, डेफिनेशन में क्या है, Angular magnification of a compound microscope is defined as the ratio of angle subtended at the eye by the final image to the angle subtended at the eye by the object when both the final image and the object are situated at the least distance of distinct vision from the eye. अब ठीक है, ये तो आपके एक बुकिश लैंग्वेज हो गया है ना, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं, इसको एलैबोरेट करता हूं मैं। देखो मैग्निफिकेशन, जैसा कि मैंने डिस्कस किया था सिंपल माइक्रोस्कोप में भी, मैग्निफिकेशन किसका रेशियो होगा? Angle subtended by image, obvious सी बात है final image, angle subtended by final image to angle subtended by object at the eye, है ना। When both object and final image are at least distance of distinct vision. मतलब मैंने क्या बोला, मैग्निफिकेशन किसका रेशियो होगा? Angle subtended by image to angle subtended by object at the eye. कब? जब दोनों ऑब्जेक्ट और फाइनल इमेज दोनों आपके least distance of distinct vision पे होंगे, है कि नहीं? मतलब जब इमेज और ऑब्जेक्ट दोनों least distance of distinct vision पे हैं, उस समय वो दोनों जो एंगल फॉर्म करेंगे आई पर, उनका जो रेशियो होगा उसी को हम कहते हैं मैग्निफिकेशन। क्लियर है? ठीक है। अब देखो यहां पर मैं इसका डेरिवेशन करता हूं, ठीक है, ध्यान देना। वापस आते हैं अपन रे डायग्राम पे। देखो यहां पर इस आईपीस के थ्रू हम देख रहे हैं, है कि नहीं? देखो क्या होता है, जो आपका compound microscope होता है उसमें आपका एक ट्यूब है, ट्यूब के एक एंड पे होता है आईपीस और दूसरे एंड पे होता है ऑब्जेक्टिव, जो ऑब्जेक्ट की तरफ होता है, ठीक है। तो हम लोग आईपीस से बिल्कुल चिपका के देखते हैं, है कि नहीं? और ये आपका क्या है, ऑब्जेक्टिव है। मतलब बेसिकली ये जो ऑब्जेक्टिव है और ये जो आईपीस है, इनके बीच का जो दूरी होगा, डिस्टेंस, ये एक्चुअली ट्यूब की लेंथ होगी, लेंथ ऑफ ट्यूब। अगर देखा जाए तो दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो एक्चुअली में क्या है, लेंथ ऑफ ट्यूब है, है कि नहीं? ठीक है। तो यहां पर ये होगा आपका कौन, ऑब्जर्वर, है कि नहीं? ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहां पर <clears throat> मुझे यहां पर निकालना है मैग्निफिकेशन, तो एक काम करते हैं, तुम बताओ ये image least distance of distinct vision पे है ठीक है, ये कितना एंगल फॉर्म करेगा आई पर, तो आई पर कितना फॉर्म करेगा, मतलब आईपीस के सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर पे जो फॉर्म करेगा वो वाले एंगल की बात कर रहा हूं मैं। मैंने क्या बोला, ये जो आपका इमेज है वो कितना एंगल फॉर्म करेगा आई पर, तो आई पर एंगल फॉर्म करने का मतलब कहां पर angle form, optical centre of eyepiece पर। ठीक है, क्योंकि इन दोनों में ज्यादा फर्क नहीं होता। ये तो मैंने आपको अलग से इतना दूरी करके दिखाया है मैंने आपको, नहीं तो बिल्कुल चिपका के रखते हैं ना हम लोग, ऐसा ऐसे देखते हैं बिल्कुल। ठीक, तो आई पर एंगल फॉर्म करने का मतलब आईपीस के ऑप्टिकल सेंटर पे एंगल फॉर्म करने का मतलब। ठीक है, तो यहां पर देखेंगे कितना एंगल बन रहा है। ठीक है, तो आप देखो, मान लो ये जो इमेज है फाइनल इमेज, वो यहां पर कितना एंगल फॉर्म कर रहा है, से बीटा। ठीक है, अब ऑब्जेक्ट कितना एंगल फॉर्म करेगा यहां पर, और वो ऑब्जेक्ट को भी कहां होना पड़ेगा, लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन पर। तो आप बताओ, ये हमारा एक्चुअल ऑब्जेक्ट है ना, इसको यहां पर एज्यूम करोगे आप, तो ये देखो मैं इसको रेड कलर से शो करता हूं, ये देखो दिस इज व्हाट मैंने बोल दिया, इसको मान लो A one B one, clear. अब देखो ये कितना एंगल फॉर्म करेगा यहां पर, दिस इज सपोज अल्फा, है कि नहीं? ठीक है, तो इन दोनों का जो रेशियो होगा, बीटा और अल्फा का जो रेशियो होगा, this is called as angular magnification. ठीक है, angle subtended by image to angle subtended by object. ठीक है, तो इमेज वाला एंगल ऊपर, ऑब्जेक्ट वाला एंगल नीचे। क्लियर? ठीक है, तो यहां पर देखो ध्यान से आप लोग इधर देखना, तो मैंने क्या बोला, magnification is equal to what, beta by alpha. Clear? Now अब क्योंकि ये एंगल्स बहुत स्मॉल होते हैं, ये तो आपको इतना बड़ा करके दिखाया है मैंने, लेकिन एंगल्स बहुत स्मॉल होते हैं, और अगर एंगल स्मॉल होते हैं तो आपको पता होगा कि बीटा और अल्फा ये स्मॉल एंगल्स हैं, तो मैं बीटा को टैन बीटा भी लिख सकता हूं, टैन बीटा, और अल्फा को लिख सकता हूं मैं टैन अल्फा। ठीक है, यहां लिख दो बाजू में कि since angles are small, angles are small, is it clear? ठीक है, चलो अब देखो ध्यान से यहां पर, इधर देखना, अब यहां पर टैन बीटा और टैन अल्फा की वैल्यू लिखूंगा मैं, ठीक है, ध्यान देना इधर। अब देखो टैन बीटा क्या, क्या लिख सकते हैं अपन, simple A double dash B double dash upon A double dash C two ना भाई, सिंपल परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ठीक है, तो यहां पर देखो m is equal to tan beta की वैल्यू A double dash B double dash upon A double dash C two ना, ठीक है, A double dash C two, clear, ठीक है। Whole upon, whole upon tan alpha, मतलब ये वाला परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है, तो परपेंडिकुलर कितना, A one B one upon ये जो आपका डिस्टेंस है इसको ए वन सी टू बोलो या A double dash C two बोलो, बात तो एक ही है भाई, ए वन जहां पर है वहीं पर ए डबल डैश भी है, है कि नहीं, ठीक है। तो यहां पर हम लिख देते हैं A double dash C two भी लिख देते हैं, अरे एक ही बात है ना यार, ये हमारा ए वन बी वन और वहीं पर आपका A double dash B double dash, ठीक। चलो तो अब देखो ये आपका क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तो क्या मिला आपको यहां पर, A double dash B double dash upon A one B one मिला, ठीक है। अब बताओ ए वन बी वन जो है वो एक्चुअली में ऑब्जेक्ट ही तो है, ठीक है, तो हम क्या ए वन बी वन को ए बी लिख सकते हैं, एक्चुअल ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये हो जाएगा A double dash B double dash और ये क्या हो गया आपका सिंपल ए बी ऑब्जेक्ट हो गया, क्लियर है, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन क्या हो गया एक्चुअली में, देखो क्या हो गया कहानी, size of image to size of object, जो कि होता है ना ऐसा, है ना, ठीक है। अब हम देखेंगे यहां पर इसको मुझे कन्वर्ट करना है, ठीक है, इस ऑब्जेक्टिव के फोकल लेंथ और ये जो आईपीस का फोकल लेंथ है इनके टर्म्स में, है ना। तो कैसे करेंगे काम लोग, यहां पर ध्यान देना। इसके लिए चलते हैं अपन नेक्स्ट पेज में चले, नेक्स्ट पेज में चले कि यहां पर भी हम काम कर सकते हैं। इधर देखो, ताकि हम डायग्राम से आपको रिलेट करते हुए दिखा पाए, ठीक है। चलो अब देखो, m is equal to A double dash B double dash, ठीक है। यहां पर मैं किसी चीज का मल्टीप्लाई डिवाइड कर रहा हूं, मैं क्या करूंगा, मैं मैंने यहां पर ए डैश बी डैश का डिवाइड किया है और ए डैश बी डैश का मल्टीप्लाई किया मैंने, और अपॉन ए बी वैसा का वैसा। बताओ आया समझ में आपको? देखो A double dash B double dash upon A B वैसा का वैसा है, बस इसको इधर लिख दिया थोड़ा सा, और मैंने ए डैश बी डैश का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया मैंने, कर सकते हैं अलग से, ठीक है। अब देखो सुनो, तुम ये बताओ ये A double dash B double dash किसकी इमेज है? आईपीस की इमेज है, है कि नहीं, ठीक है। और ए डैश बी डैश किसका ऑब्जेक्ट है? इसका ऑब्जेक्ट है ना। तुम बताओ ए डैश बी डैश इसके लिए ऑब्जेक्ट था ना, तो आप बताओ ये आपका आईपीस का इमेज और ये आईपीस का ऑब्जेक्ट, तो दोनों के साइज का रेशियो ये होगा आईपीस का मैग्निफिकेशन ना, है कि नहीं? आप बताओ, जनरल मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला पता होगा आपको, size of image to size of object होता है ना ऐसा। तो आप बताओ, ये आईपीस का इमेज है और ये आईपीस का ऑब्जेक्ट है, तो ये इनका रेशियो क्या होगा, आईपीस का इमेज, सॉरी मैग्निफिकेशन, ठीक। सिमिलरली नाउ अब बताओ, ये जो ए डैश बी डैश है ये ऑब्जेक्टिव का इमेज था कि नहीं, और ये ए बी ऑब्जेक्टिव का ऑब्जेक्ट है ना। तो यहां पर देखो, size of image to size of object for, for objective, तो ये क्या हो जाएगा, मैग्निफिकेशन फॉर ऑब्जेक्टिव हो जाएगा ये, ठीक है। ये आपका ऑब्जेक्टिव का इमेज, ऑब्जेक्टिव का ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्टिव का मैग्निफिकेशन, क्लियर, ठीक है। तो यहां पर देखो m is equal to M E into M naught बोल दिया मैंने, ठीक है। अब देखो यहां पर एम नॉट को पहले लिखो और ये जो एम ई है, ठीक है, एम ई मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला, ठीक है, आईपीस का, जब इमेज बन रही है least distance of distinct vision पर, मतलब सिंगल लेंस के द्वारा अगर इमेज बनती है least distance of distinct vision पर, तो मैंने सिंपल माइक्रोस्कोप में डिराइव किया हुआ है रिलेशन, और वो रिलेशन था 1 प्लस डी बाय एफ, ठीक है। मतलब किसी लेंस के द्वारा अगर इमेज बनती है least distance of distinct vision पर, तो वहां पर मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है 1 plus D by F. Clear है? ये हम प्रूव कर चुके हैं आपके सिंपल माइक्रोस्कोप पे, वहां पर जाके देख सकते हैं, है कि नहीं? तो यहां पर देखें, ये जो एमई है, ठीक है, इसने मतलब ये जो आईपीस है, इसने इमेज कहां बनाई है, least distance of distinct vision पे बनाई है। तो इसका मैग्निफिकेशन जो होगा वो इसी फॉर्मेट का होगा, बस यहां पर फोकल लेंथ किसका लेंगे, आईपीस का लेंगे, क्योंकि आईपीस ने बनाया है ये, ठीक है। तो यहां पर लिख देंगे आप F E, is it clear? ठीक है, चलो तो अभी यहां पर m equal to M naught into one plus D by F E आया आपका, ठीक है ना। चलो अभी ध्यान देना, अभी पिक्चर बहुत बाकी है, ठीक है। चलो तो अब एक काम करते हैं, अब नेक्स्ट पेज पे चलते हैं अपन। देखो m is equal to कितना आया अभी तक आपका, m naught into one plus D by F E, है ना। यहां पर लिख देना since eyepiece form image at least distance of distinct vision, Distance of distinct vision. Clear है? ठीक है, चलो अब हम आते हैं इस एम नॉट के ऊपर। आप ये बताओ, यहां पर जो जनरल मैग्निफिकेशन होता है लेंस का, ठीक है, वो होता है ना v अपॉन यू. लेंस का मैग्निफिकेशन होता है ना v अपॉन यू, मानते हो? ठीक है, तो यहां पर भी एम नॉट क्या होगा आपका? Image distance for objective upon object distance for objective, v upon U का फॉर्मेलिटी होगा। ठीक है, अब आओ जरा रे डायग्राम पे आओ। ये देखो, <clears throat> ऑब्जेक्टिव की बात करें तो ऑब्जेक्टिव ने यहां पर बनाया इमेज, तो आप बताओ ये क्या हो जाएगा आपका? We not हो जाएगा ना, बोलो, ये आपका we not, और ये क्या हो जाएगा आपका you not ना, बोलो, है कि नहीं? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फॉर ऑब्जेक्टिव। तो आप बताओ यहां पर देख के क्या मैं एम नॉट को लिख सकता हूं V naught upon U naught, लेकिन हम साइन कन्वेंशन के साथ करेंगे ना काम, तो माइनस you not रखेंगे हम लोग यहां पर, है कि नहीं? मैंने यहां पर क्या ले लिया आपका यू जो है वो नेगेटिव होगा, ये तो पता होता है आपको, और वी क्या होगा? पॉजिटिव। ठीक, तो यहां पर देखो मैंने एम नॉट को लिखा V naught upon minus U naught. ठीक है, इसको आप यहां पर पुट अप करें, therefore m is equal to, ठीक है, V naught upon minus U naught into one plus D by F E, है ना, ये हो जाएगा फॉर्मूला टू कैलकुलेट मैग्निफिकेशन, है ना। लेकिन अभी इसमें कहानी और बाकी है, ठीक है, देखो ध्यान से, सुनो ध्यान से यहां पर। अब आओ जरा यहां पर डायग्राम पे देखो, ये देखो ध्यान से, यहां पर हम ये कहते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव है वो जो इमेज बनाता है, ठीक है, वो आईपीस के बहुत करीब होता है। मतलब ये जो ए डैश बी डैश है ना, ये इस आईपीस के बहुत करीब होता है। मतलब ये जो we not है ना, वो नियर टू आपका आईपीस होगा, समझ रहे हो? मतलब ये जो we not है, मतलब इमेज डिस्टेंस फॉर ऑब्जेक्टिव, ये near to length of tube होगा। ठीक है, तो हम ऐसा बोलेंगे कि since objective form image very near to eyepiece, बहुत करीब होता है, देयरफॉर जो आपका इमेज डिस्टेंस है we not, उसको हम क्या लेंगे, लेंथ ऑफ द ट्यूब ले लेंगे।
ठीक है कि नहीं है? दूसरा एजम्पशन, दूसरा एजम्पशन, ये एजम्पशंस हैं, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्टली तो वहां पर बनाएगा नहीं, लेकिन हाँ उसके करीब होता है, तो हम मान लेते हैं कि we not जो है वो लेंथ ऑफ ट्यूब है। ठीक है, चलो अब देखो, ये जो हम ऑब्जेक्ट रखते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव के लिए, वो नियर टू फोकस होता है, मतलब फोकस के करीब में रखते हैं, ऐसा करते हैं हम लोग। ठीक है, तो नियर टू फोकस होता है, तो नियर टू फोकस है मतलब ये जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो एक्चुअली में फोकल लेंथ हो जाएगा। तो इसको नियर टू फोकल लेंथ और ये नियर टू आईपीस, इसके अकॉर्डिंग एजम्पशन जो होगा V naught replace by L and U naught replace by F naught. ठीक, तो अब देखो ध्यान से, यहां पर हम ऐसा बोलेंगे, since image formed by objective is near to eyepiece, near to eyepiece, ठीक है, देयरफॉर हम यहां पर क्या बोलेंगे, V naught is nearly equal to what, L, ठीक है, that is length of tube. Length of tube तुम लोग समझ रहे हो ना क्या बोल रहा हूं मैं? लेंथ ऑफ ट्यूब का मतलब, ठीक है, एक एंड पर आईपीस होता है और दूसरे एंड पर ऑब्जेक्टिव होता है, तो लेंस के बीच का जो दूरी है ना वो आपका एक्चुअली में लेंथ ऑफ ट्यूब है। ठीक है, चलो अब देखो, and since object kept near to focus of, focus of what, objective, therefore आपका जो u naught है वो nearly equal to what, f naught हो जाएगा। तो अब बताओ यहां पर जो आपका मैग्निफिकेशन आएगा m is equal to V naught को रिप्लेस किया L से और u naught को रिप्लेस किया f naught से, है कि नहीं? और यहां पर 1 plus d by F E वैसा का वैसा, ये आएगा आपका मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला। क्लियर है? तो ये फॉर्मूला कब यूज करोगे आप? जब आपका इमेज बनेगा least distance of distinct vision पे। Is it clear? ठीक है, चलो अब अपन बात करेंगे जब इमेज बनेगा इंफिनिटी पर, है ना, उसे कहते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट। ठीक है, चलो तो एक काम करें आप लोग, पहले पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलो अब अपन देखते हैं यहां पर second case, when image formed at infinity. तो जब इमेज कहां बनेगी, इंफिनिटी बनेगी, जिसे हम कहते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट, है ना। तो ध्यान देना, अगर हम चाहते हैं कि फाइनल इमेज इंफिनिटी पर बने, देखो इंफिनिटी पे इमेज बनने का मतलब बहुत दूर बने इमेज, और बहुत दूर इमेज बनेगी ना तो हम जब उसको देखेंगे तो अपना जो आई है वो बहुत रिलैक्स, रिलैक्स पोजीशन में रहता है, ठीक है कि नहीं है। तो इंफिनिटी पर इमेज बनने का मतलब बहुत दूर बन रही इमेज, है कि नहीं, ठीक है, मतलब उसको रिलैक्स कंडीशन में आराम से देख सकते हैं, ठीक है। अभी देखो ध्यान से यहां पर, when image formed at infinity, मतलब हम चाहते हैं कि जो आईपीस है वो फाइनल इमेज कहां पर बनाए, इंफिनिटी पर, ठीक है। तो आईपीस को अगर इंफिनिटी पर इमेज बनानी है तो ऑब्जेक्टिव को कहां पर इमेज बनानी पड़ेगी, तो ऑब्जेक्टिव को आईपीस के फोकस पर इमेज बनानी होगी, क्योंकि ऑब्जेक्टिव का जो इमेज होगा वो आईपीस के लिए ऑब्जेक्ट होगा। तो ऑब्जेक्टिव इमेज बनाएगा आईपीस के फोकस पर, और वो फोकस वाला जो इमेज है वो आईपीस के लिए ऑब्जेक्ट होगा, है ना। और देखो ऑब्जेक्ट अगर होता है फोकस पर तो इमेज कहां बनती है, इंफिनिटी पर, है ना। तुम बोलोगे सर बड़ा कंफ्यूजन है, ठीक है, चलो एक काम करते हैं, रे डायग्राम देखते हैं, है ना। आओ देखो ध्यान से आप लोग यहां पर, तुम ये बताओ, मैं फिर से ले रहा हूं वो दो लेंसेस, है ना, एक अपना ऑब्जेक्टिव, ये देखो मैं लेता हूं यहां पर एक ऑब्जेक्टिव, ठीक है, और ये आपका आईपीस, ठीक है, थोड़ा सा इसको मैं और ऊपर कर देता हूं, ठीक है, ये देखो ये आपका ले लिया मैंने, है ना, ये अपना है सी वन और ये आपका है सी टू, ठीक है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है ना। चलो अब देखो ध्यान से यहां पर, this is F naught, this is F E, ठीक है, ये आपका एफ नॉट यहां पर भी है ना। चलो अब देखो, सुनो सुनो, मुझे इसके द्वारा इमेज कहां बनानी है, इसके फोकस पर, ताकि वो इमेज इसके लिए ऑब्जेक्ट बन जाए, और ऑब्जेक्ट इसके लिए अगर फोकस पे होगी तो इमेज कहां बनेगी, इंफिनिटी पर। ठीक है, अभी देखो यहां पर मैं लेता हूं, ये आपका ए बी, ये पैरेलल लिया मैंने, ठीक है, ये फोकस है पास, ठीक है। फिर देखो आप ध्यान से, थोड़ा सा इधर, यस, ये देखो ध्यान से, यहां पर जो इसने इमेज बनाई है वो कहां पर बनाई है, फोकस पर, है कि नहीं। अब देखो ध्यान से, यहां पर ये जो आपका इमेज है ए डैश बी डैश, यहां से जो आपकी रेज जाएंगी ऐसे, वो जब कन्वर्ज होंगी, वो जब कन्वर्ज होंगी तो इस तरीके से कन्वर्ज होंगी कि दोनों आपस में क्या हो जाए, पैरेलल हो जाए। तो आप बताओ पैरेलल है तो प्रोड्यूस करेंगे तो भी पैरेलल ही होंगे, है कि नहीं? ठीक है, तो आप बताओ देख के, इसने जो इमेज बनाया वो कहां पर बनाया, इंफिनिटी बनाया इमेज, है कि नहीं? ठीक है, यहां से आप ले लो ऑप्टिकल सेंटर वाला भी, ये क्या होगा आपका इंफिनिटी पर, है ना। तो इंफिनिटी पर इमेज बन रही है, बोलो हाँ है ना। यहां पर आपका ऑब्जर्वर है, ठीक। तो आप बताओ ये जब इसके फोकस पर इमेज बनाएगा, ठीक है, तभी तो ये इमेज इंफिनिटी पर बना पाएगा, क्योंकि इसके लिए ये ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगा और इसके लिए जो ऑब्जेक्ट है वो फोकस पर है, और फोकस पे ऑब्जेक्ट होगा तो इमेज कहां बनेगी, इंफिनिटी बनेगी, है कि नहीं? ठीक है, अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। अब यहां पर अगर हम मैग्निफिकेशन की बात करें तो फिर से वही कहानी, ठीक है, ध्यान देना, पूरा डिराइव नहीं करना आपको यहां पर, ठीक है। देखो m is equal to, आपको यह मालूम है ना, ऑब्जेक्टिव का मैग्निफिकेशन इनटू आईपीस का मैग्निफिकेशन, ठीक है, अब बताओ यहां पर जो आईपीस है वो इंफिनिटी पर इमेज बना रहा है, और जब इंफिनिटी पर कोई इमेज बनाता है सिंगल लेंस, यहां पर आईपीस की बात कर रहे हैं, सिर्फ हम लोग एमई की बात करेंगे, तो अगर कोई सिंगल लेंस अगर इंफिनिटी पर इमेज बनाता है तो उसका जो मैग्निफिकेशन है वो मैंने डिराइव किया हुआ है आपके किसमें, सिंपल माइक्रोस्कोप में, है कि नहीं। तो वहां से आप देख सकते हैं, तो ये होता है simple D upon F, one plus नहीं होता यहां पर, है कि नहीं, सिंपल आपका डी अपॉन एफ। अब क्योंकि ये आईपीस का है तो हम फोकल लेंथ किसका लेंगे, आईपीस का लेंगे, ठीक है। तो जब इमेज बनती है इंफिनिटी पर तो वहां पर मैग्निफिकेशन हम लेते हैं डी अपॉन एफ ई, और डी क्या होता है, least distance of distinct vision होता है, ठीक है। और जो एम नॉट है वो वही रहेगा जो प्रीवियस केस में था। अभी क्या था आपका, वही एजम्पशन वाला, that is L upon minus F naught. तो ये हो जाएगा मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला, है कि नहीं, ठीक है। तो यहां पर भी जब आपके एग्जाम में भी आएगा, ठीक है, और जब आपको ये केस दिया जाएगा तो वहां पर आपको अलग से ये प्रूव करके दिखाने की जरूरत नहीं है, आप सीधे बोल सकते हो कि if lens form image at infinity then its magnification is d by Fe, and if image is formed at least distance of distinct vision then magnification is 1 plus d by Fe, है कि नहीं, सीधे आप इस्तेमाल कर सकते हैं यहां पर। क्लियर है कहानी, ठीक है। चलो, तो ये हो गया आपका सिंपल मैग्निफिकेशन जब आपका इमेज कहां पर बनेगा, इंफिनिटी बनेगा। क्लियर है, ठीक है। तो आप लोग एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलें, तो यहां पर अपना ये जो compound microscope है ये खत्म होता है, ठीक है। बस आपको यहां पर मैग्निफिकेशन के ऊपर ही न्यूमेरिकल आएगा या फिर इसका रे डायग्राम बनाने को आ सकता है, है कि नहीं, ठीक है। तो अब जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसमें हम बात करेंगे टेलीस्कोप को लेकर के, है ना। <coughs> आपको ये मालूम ही है कि जो टेलीस्कोप है, ठीक है, उसको दूर के ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए इस्तेमाल करते हैं हम लोग, है ना। तो टेलीस्कोप में बेसिकली दो टाइप के टेलीस्कोप अपन को पढ़ने हैं, एक अपना है reflecting sorry refracting type telescope और एक रिफ्लेक्टिंग टाइप टेलीस्कोप। तो अगला जो वीडियो रहेगा ना उसमें हम बात करेंगे रिफ्रैक्टिंग टाइप टेलीस्कोप, ठीक है। तो बस ऐसी वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल Magnet Brains डॉट कॉम पे जाना है, या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं, वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्स मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया, ठीक है, उसके बाद कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है, है ना। यहाँ पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, है ना। तो बस अंत में यही कहूंगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप इस चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। Thank you.